Welcome to QrioctyBox. मेरा नाम है Nilay Srivastava और आज के जो लेक्चर का टॉपिक है हमारे पास वो है capacitance of three core cables. ठीक है, आ, तो हम इसके साथ आगे बढ़ते हैं। तो जैसे हमने सिंगल कोर केबल की बात की थी वैसे ही हम थ्री कोर केबल की बात करेंगे। थ्री कोर मतलब तीन कंडक्टर के, आ, और तीन कंडक्टर आप समझ गए होंगे कि ये थ्री फेज में यूज़ किया जा सकता है। ठीक है, तो जो हमारा कंडक्टर है उसमें एक शीथ होगी, है ना, और एक नहीं तीन कंडक्टर्स होंगे। उन तीन कंडक्टर को हम कोर बोल देंगे। तो आ, हर एक कोर के बीच में जो capacitance होगी उसको हम नाम देंगे C C, capacitance between cores. ठीक है, और जो आ, कोर और शीथ के बीच में जो capacitance होगी उसको हम नाम देंगे C S, capacitance between core and sheath. ठीक है, capacitance between core and sheath, C S. ठीक है, अब ये जो डेल्टा कनेक्टेड ये है हमारे पास तीनों कोर्स हैं, इनमें हमने capacitance किस किस फॉर्म में कनेक्टेड है, डेल्टा कनेक्टेड है। इस डेल्टा का स्टार कन्वर्जन करते हैं। ठीक है, डेल्टा स्टार कन्वर्जन पे भी एक लेक्चर है जो फर्स्ट चैप्टर में है। ठीक है, अगर आपको नहीं पता तो आप उस लेक्चर्स के रेफरेंस ले सकते हैं। तो डेल्टा से स्टार में जब भी हमें कन्वर्जन करना हो, ठीक है, अगर मैं मानता हूँ कि मेरे पास ये डेल्टा कनेक्टेड लोड है, ये Z2 है और ये Z12 है, एक सेकेंड, हम्म ठीक है, तो ये Z12 मानता हूँ मैं, यहाँ वन, यहाँ पे टू, ये थ्री, इसे मैं Z23 मानता हूँ और इसे मैं Z31 मानता हूँ। इससे मुझे बनाना हो स्टार, ठीक है, स्टार बनाना हो, ये वन हो गया, ये टू हो गया, ये थ्री हो गया, ये Z1, ये Z2 और ये Z3। तो Z1 जो होगा वो होगा Z12 into Z31।
Divide by Z one two plus Z two one plus sorry Z one two plus Z two three plus Z three one. इसी तरह से Z टू क्या आएगा, Z two three into Z one two divide by Z one two plus Z two three plus Z three one. और इसी तरह से Z थ्री क्या आएगा, Z three one into Z two three divided by Z one two plus Z two three plus Z three one. अब यहाँ पे हमारे पास Z one two, Z two three और Z three one की वैल्यू है, ठीक है। इसको मैं वही ऐसे कह देता हूँ कि ये टू है, ये वन है और ये थ्री है। तो Z12 कितना है, Z12 है मेरे पास capacitance है, तो one by J omega C C है। इसी तरह से Z23 कितना है, वो भी one by J omega C C है। और Z31 कितना है, वो भी one by J omega C C है। अब वैल्यू सब्सटीट्यूट कीजिए, ठीक है, और इन्हें यहाँ पे डालिए, ठीक है। मैं Z1 निकालता हूँ, अब क्योंकि तीनों सेम ही है तो मैं सिर्फ Z1 निकालता हूँ, Z2 और Z3 भी वही आएंगे, ठीक है। तो Z12 कितना है, one by J omega C C, ठीक है। आ, ये करने से ज़्यादा अच्छा है कि अब क्योंकि मुझे पता है कि Z12, Z23 और Z31 तीनों बराबर है, तो मैं उस फैक्ट का यूज़ करके मैं आ, हर एक टर्म को Z12 लिख सकता हूँ। तो Z12 स्क्वायर हो गया और नीचे हो गया 3Z12, है ना। यानी मेरे पास आया one by three into Z one two. और Z12 कितना है, Z12 है one by J omega C C, ठीक है। ये कितना हो गया, J omega three C C, यानी स्टार का जो इक्विवेलेंट capacitance होगा उसे वो कितना होगा, वो होगा थ्री सी सी। इसी तरह से बाकी दोनों में भी कितने होंगे, थ्री सी सी, ठीक है। तो स्टार इक्विवेलेंट capacitance कितना हुआ, थ्री सी सी। तो एक बार मैं केबल का दोबारा से डायग्राम बनाता हूँ, लेकिन इस बार स्टार के साथ, ठीक है। आ, थोड़ा सा बड़ा बना लेते हैं। ओहो, हम्म।
ये हमारे कोर्स हो गए, ये हमारे पास capacitance आ गया, ये थ्री सी सी, ये भी थ्री सी सी और ये भी थ्री सी सी, ये सी एस, ये भी सी एस और ये भी सी एस। अब हम ऐसा मानते हैं कि जो स्टार पॉइंट है और ये जो शीथ है दोनों ही सेम पोटेंशियल पे है, और वो सेम पोटेंशियल क्या है, ग्राउंड पोटेंशियल, जीरो पोटेंशियल है। अगर ऐसा है, ठीक है, तो अगर मैं हर एक पॉइंट को एक नाम दे दूँ, इसको ए दे देता हूँ, इसको बी और इसको सी, ठीक है, तो ए से लेके ग्राउंड के बीच में क्या है, ये जी नाम दे देते हैं, ये भी जी पोटेंशियल पे है, ठीक है। ए से लेके जी के बीच में क्या है, ए से लेके जी के बीच में है थ्री सी सी, है ना, थ्री सी सी है, और ए से लेके जी के बीच में और क्या है, सी एस है। ए से लेके जी के बीच में क्या है, सी एस है। तो ए से लेके जी के बीच में टोटल capacitance कितनी हो गई, ए से लेके जी के बीच में टोटल capacitance हो गई। जब कैपेसिटेंसेस पैरेलल में होती हैं तो वो सिंपल ऐड हो जाती हैं, ठीक है। आ, क्या कर रहा हूँ मैं, हाँ, तो सिंपल ऐड हो जाती हैं। तो ए से लेके जी के बीच में जो capacitance आई वो आई three C C plus C S, ठीक है। इसी तरह से बी और जी के बीच में भी three C C plus C S और सी और जी के बीच में भी three C C plus C S. तो मैं कह सकता हूँ इक्विवेलेंट एक फेज की capacitance, एक कोर और शीथ के बीच की capacitance कितनी है, वो है three C C plus C S, ठीक है। अब ये सी सी और जो सी एस है उनको कैलकुलेट करने के लिए हमारे पास कुछ कुछ टेस्ट हैं, कुछ तरीके हैं जिनसे हम ये इनडायरेक्टली निकाल सकते हैं, ठीक है। हमारे पास सी इक्विवेलेंट तो आ जाएगा अगर हम इस थ्री जो भी हमारे पास ये है केबल है, ठीक है, एक फेज की हम capacitance निकाल ले तो सी इक्विवेलेंट तो आ जाएगा, लेकिन सी सी और सी एस निकालने के लिए हमारे पास अलग तरीके हैं, ठीक है। तो वो क्या है वो देखते हैं। पहला क्या तरीका है, पहला तरीका है कि हम ऐसा माने माने क्या, हम तीनों कोर को एक साथ जोड़ दें, ठीक है, तीनों कोर को एक साथ जोड़ दें और शीथ वाली कैपेसिटेंसेस बस रहने दें, शीथ वाली कैपेसिटेंसेस बस बस रहने दें, ठीक है। अब तीनों कोर को एक साथ जोड़ दिया तो वो तीनों पॉइंट एक ही पॉइंट हो जाएंगे, उस पॉइंट को हम ए नाम दे देते हैं और शीथ वाले पॉइंट को हम जी नाम दे देते हैं, ठीक है। शीथ वाले पॉइंट को हमने जी नाम दे दिया, ये सारे पॉइंट जी हैं। अब हम देखते हैं ए से जी के बीच में क्या क्या है। ए से जी के बीच में एक सी एस है और एक नहीं है, तीन बार है, है ना।
ठीक है, ए से जी के बीच में सी एस है, ए से जी के बीच में एक और बार सी एस है और एक और बार सी एस है, तीन बार सी एस है, है ना, सी एस, सी एस और सी एस पैरेलल में है, यानी ऐड हो जाएगा। यानी इसका मतलब इस, हाँ, और इस केस में ये फर्स्ट केस है ना, तो मैं मानता हूँ कि जो भी इक्विवेलेंट capacitance आ रही है वो है सी वन। तो सी वन कितना आ रहा है, थ्री सी एस। सी वन कितना आ रहा है, थ्री सी एस। यानी अगर मैं इस केस में capacitance निकाल लेता हूँ तो मेरे पास सी एस आ जाएगा, कितना आ जाएगा, जो भी capacitance आई है उसको थ्री से डिवाइड कर देंगे तो आ जाएगा सी वन बाय थ्री। ठीक है, दूसरा केस क्या है, दूसरे केस में मुझे कोई भी एक कोर और शीथ के बीच के पार्ट को ना शॉर्ट करना है। ठीक है, आ, मतलब ये है, ये मैंने सीसी यहाँ पे लगा दिया, ठीक है, एक सीसी यहाँ पर है और एक सीसी यहाँ पर है, और ये वाला जो कोर है तीसरा वाला, इसको मैं डायरेक्ट शीथ से शॉर्ट कर दूंगा। ठीक है, बाकी दोनों सी एस रहने दूंगा, बाकी दोनों सी एस रहने दूंगा। अब ये मैंने शीथ वाला पॉइंट जी मान लेता हूँ, शीथ वाले पॉइंट को मैं जी मान लेता हूँ। ठीक है, ये भी जी होगा, ये भी जी होगा, सेम पॉइंट है, है ना, ये पॉइंट भी जी हो जाएगा। इस पॉइंट को बी कह देता, ए कह देता हूँ और इस पॉइंट को बी कह देता हूँ। ठीक है, अब हम सबसे पहले देखते हैं ए और जी के बीच में क्या क्या है। ए और जी के बीच में एक सी एस है, ये रहा, और ए और जी के बीच में एक सी सी है। तो पहले मैंने ए और जी के बीच में एक सी एस डाल दिया और ए और जी के बीच में एक सी सी डाल दिया। ठीक है, एक सी एस और एक सी सी। ठीक है, अब मैं देखता हूँ बी और जी के बीच में क्या है। बी और जी के बीच में एक सी सी है और बी और जी के बीच में एक सी एस है। ठीक है, तो एक सी एस है और एक सी सी है बी और जी के बीच में। अब ए और बी के बीच में क्या है, ए और बी के बीच में सी सी है। ठीक है, तो ए और बी के बीच में हमने सी सी डाल दिया। अब इसको हम सॉल्व करते हैं, इस चीज़ को हम सॉल्व करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, इस चीज़ को सॉल्व करेंगे, सी एस और सी सी पैरेलल में, पैरेलल मतलब ऐड कर दो, है ना, C C plus C S A और जी के बीच में। इसी तरह से C C plus C S G और बी के बीच में, और ए और बी के बीच में एक सी सी और आ जाएगा, ठीक है। अब C C plus C S series में है, है ना, तो ये सीरीज कॉम्बिनेशन जो रिजल्ट आएगा, ठीक है, capacitance अगर सीरीज में हो, जैसे अगर C1 और C2 सीरीज में है तो इक्विवेलेंट capacitance हो जाएगा, अ, जैसे अगर दो capacitance C1 और C2 सीरीज में है, ठीक है, तो इक्विवेलेंट capacitance हो जाएगा C1 into C two divide by C one plus C two, और अगर C1 C2 बराबर है तो आ जाएगा C one square by two C one, यानी C1 बाय टू। यहाँ पे तो हमारे यही केस है, C1 C2 बराबर है, C1 C2 बराबर है, यानी ये दोनों जो सीरीज में हैं, ये दोनों जो सीरीज में हैं, ये दोनों जो सीरीज में हैं, इसका इक्विवेलेंट आएगा इनका हाफ, ठीक है। तो नया डायग्राम क्या बना, नया डायग्राम बना ए और बी के बीच में C C plus C S divide by two, ठीक है, और यहाँ पे सी सी। अब ये दोनों क्या है, ये दोनों हैं पैरेलल में, पैरेलल मतलब ऐड। तो सी टू क्या बना, सी टू मतलब केस टू में जो capacitance आ रही है इक्विवेलेंट, वो क्या बना, C C plus C S by two plus C C, ठीक है। तो ये कितना हुआ, ये हो गया three by two C C plus C S by two, इसे मैं लिख सकता हूँ one by two three C C plus C S. अब three C C plus C S क्या था, three C C plus C S था सी इक्विवेलेंट, है ना, यानी ये हो गया सी टू कितना हो गया, सी टू हो गया one by two C equivalent, है ना। तो इक्विवेलेंट निकालने का हमारे पास एक अल्टरनेटिव तरीका भी है, हम सी टू निकालेंगे और उसे, आ, उसे टू से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारे पास सी इक्विवेलेंट आ जाएगा, ठीक है। और हमारे पास जो तीसरा केस है, तीसरे केस में हमारे पास, तीसरे केस में हमारे पास क्या है, आ, जो हमारे पास कोर है, ठीक, हाँ, जो दो कोर हैं उन्हें हमें ज्वाइन करना है, ठीक है, और शीथ को भी, उनके जो शीथ वाले capacitance थे उनको भी शॉर्ट करना है, ठीक है। बाकी एज इट इज हम रहने देंगे, सी सी, सी सी और ये सी एस। और capacitance हम कहाँ कैलकुलेट करेंगे, ये पॉइंट ए मानते हैं, ये जी मानते हैं, ये भी जी हुआ, ये भी जी हुआ, और ये दोनों भी जी हो गए, है ना, क्योंकि शॉर्ट किए हैं।
दोनों कोर की शीथ वाली capacitance शॉर्ट कर दी और उन दोनों कोर के बीच की जो capacitance थी वो भी शॉर्ट कर दी, ठीक है। अब हम ए और जी के बीच में capacitance निकालेंगे। तो ए और जी के बीच में क्या क्या है? ए और जी के बीच में एक सी, दो सी सी है, ए और जी के बीच में सी सी है दो बार, है ना, दो बार सी सी है और एक बार सी एस है, है ना, एक बार सी एस है। अब इसके हिसाब से तीनों पैरेलल में है, तीनों पैरेलल में है तो सी थ्री क्या बना, two C C plus C S, है ना, ये बना। अब मैं इसमें एक बार C S C C add कर दूं और एक बार सी सी माइनस कर दूं तो ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा three C C plus C S minus C C, जो कितना हो गया, three C C plus C S कितना है, C equivalent minus C C. यानी अगर हमारे पास, अगर हम सी थ्री निकाल लें और सी इक्विवेलेंट निकाल लें तो हम सी सी निकाल सकते हैं। सी सी क्या आएगा, C equivalent minus C three. तो हमारे पास अल्टरनेटिव तरीका है सी सी निकालने का और सी एस निकालने का फर्स्ट केस में था, ठीक है। अब हमारे पास लास्ट केस है। लास्ट केस में हमें क्या करना है, दो कोर को शॉर्ट करना है बस, और कुछ नहीं करना है, दो कोर को शॉर्ट करना है, ठीक है। तो मैं ये दो कोर शॉर्ट कर देता हूँ, इनके बीच में सी सी, इनके बीच में भी सी सी, ठीक है। ये हमारी शीथ हो गई सी एस और ये भी सी एस और ये भी सी एस, ठीक है। इस पॉइंट को ए मान लेता हूँ, ये सॉरी ये पॉइंट बी हो जाएगा, ये भी बी हो जाएगा और ये सारे पॉइंट जी हो जाएंगे। अब हमें ए और बी के बीच की capacitance निकालनी है, ठीक है, ए और बी के बीच की। तो पहले हम ए और बी में देखते हैं क्या क्या है, ठीक है। ए और बी में, हाँ पहले ए और जी में देखते हैं, ठीक है। ए और जी में हमारे पास एक सी एस है, ठीक है, ए और जी में एक सी एस है, ए और जी, ठीक है। जी और बी में, जी और बी में क्या है, जी और बी में हमारे पास आ, दो सी एस है, ठीक है। ए और ए और जी में एक सी एस था, बी और जी में दो बार सी एस है, है ना, सी एस और सी एस। अब ए और बी में देखते हैं, ए और बी में इसी तरह से दो बार क्या है, ए और बी में इसी तरह से दो बार सी सी है, दो बार सी सी है, ठीक है, एक सी सी और एक और सी सी, एक सी सी और एक और सी सी, ठीक है, दो बार सी सी है। तो जो पैरेलल में है वो ऐड हो जाएंगे, पैरेलल में है वो ऐड होंगे, और ऐड होने के बाद इक्विवेलेंट क्या बनेगा नेक्स्ट स्लाइड में बनाता हूँ। यहाँ पे एक सी एस था, ठीक है, दो सी एस पैरेलल में थे, पैरेलल में होने का मतलब है कि वो ऐड हो जाएंगे, यानी ये टू सी एस आ जाएगा, ठीक है, टू सी एस आ गया, ये बी है, ए और बी के बीच में दो सी सी पैरेलल में थे, दो सी सी पैरेलल में होने का मतलब है टू सी सी आ गया, ठीक है। अब सी एस और टू सी एस सीरीज में है, सीरीज में मैंने क्या बताया था, अगर सी वन और सी टू सीरीज में है, C one C two series में है, ठीक है, तो सी ए बी कितना होगा, सी ए बी होगा C one into C two divide by C one plus C two. यहाँ पे हमारे पास सी वन जो है वो सी एस है और सी टू जो है वो टू सी एस है, हम वही चीज़ें लेते हैं, और सी वन कितना है सी एस, सी टू है टू सी एस, तो मेरे पास आया two C S square divide by three C S, ठीक है, एक सी एस कट जाएगा तो मेरे पास आया two C S by three. C A B कितना आया two C S by three. तो मेरे पास अब सीरीज कॉम्बिनेशन बना टू सी एस बाय थ्री, ठीक है, टू सी एस बाय थ्री, और नीचे क्या है टू सी सी, पैरेलल में है, पैरेलल में मतलब ऐड हो जाएंगे। ये फोर्थ केस था, तो सी फोर कितना आया two C S by three plus two C C, ठीक है, ये आया मेरे पास two C S by three plus two C C, ठीक है, ओके। हम्म, अब हमारे पास आ, एक चीज़ और थी, हाँ, अगर मैं इसको इसका एलसीएम ले लूँ तो ये आएगा two C S plus six C C by three, है ना, अगर मैं इसका एलसीएम ले लूँ, अब ऊपर वाले न्यूमरेटर से टू कॉमन ले लूँ तो मैं लिख सकता हूँ two by three three C C plus C S, और three C C plus C S क्या है, सी इक्विवेलेंट, तो सी फोर कितना आया two by three C equivalent. तो हमारे पास सी इक्विवेलेंट निकालने का भी एक और अल्टरनेटिव तरीका है, ठीक है। तो ये चार तरीके थे जिनसे हम इनडायरेक्टली सी इक्विवेलेंट निकाल सकते हैं, या फिर सी एस निकाल सकते हैं और सी सी निकाल सकते हैं। तो आज के लेक्चर में बस इतना ही, थैंक यू.